आज मैं आपको कुछ बताना चाह रही हूँ आप सभी जानते हैं कि हम जीवन के कई ऐसे पहलू होते हैं जहां हम अपनी भरपूर महनत करते हैं बहुत कोशिशे करते हैं अपने लक्ष को पाने की किन्तो कई बार ऐसा होता है कि लक्ष पर पहुशने से पहले ही हमारी हिम्मत जवाब दे जाती है या हम होसला हार बैठते हैं तो ऐसे समय में हमें अपने जो होसले को कायम रखना है जो हमें अपनी अंदर की जो लौ है हमारी उसको जलाए रखना है या अंदर के जजबे को हमेशा जो है हमें जिन्ना रखना है इसके लिए मैंने एक खुद कविता लिखी थी और मुझे उम्मीद है कि मेरी इस कविता को जो भी विक्ति सुनेगा और इंस्पार्स से हो सकता है और अपने जीवन में दुबारा से मैनत करने के लिए मेरे ख्याल से एक कदम उठा सकता है और कभी हार ना मानने वाली सिती को अपना सकता है तो मैं चाहती हूँ दोस्तों कि आप इस कविता को मेरी सुने ये मैंने खुद लिखी थी 2018 में लिखी थी और मैं चाहा रही हूँ आपको मैं सुनाओं तो सुनिये दोस्तों हर राह की मन्जिल आने को है हर राह की मन्जिल आने को है तुम लौ को अपनी जलाए रखना मुकमल होगी तुझे तेरी महनत हर वक्त हर लम्हा इसे कायम रखना कहते हैं कि गर मुश्किले आएं तेरे कद्मों में आए दोस्त तु उनको अपने पैरों तले दबाए रखना और गर हार ना मान जाएं ये मुश्किले तेरी तु नाम आए मेरे दोस्त मेरा दूसरा रखना तो ये बात आपको समझाने की कोशिश किए कि हर हाल में आपकी मुश्किले जो है आपसे हार मान जाएंगी नहीं तो आप मेरा नाम बदल दीजेगा आगे की लाइने कुछ इस प्रकार है कि समंदर की गहराई तुझे नापनी होगी समंदर की गहराई तुझे नापनी होगी बस इसके लिए थोड़ा होसला रखना गर चाहिए तुझको सीपों का खजाना तो गोतों की रफतार को बढ़ाए रखना यानि अगर आपको सीपों का खजाना चाहिए या खजाना चाहिए तो आपको और अंदर गोते लगाने पड़ेंगे समंदर की गहराई में जाना पड़ेगा आगे की कुछ लाइने इस प्रकार है, आगे की चार लाइने हर पल हर कदम अपना पका रखना झखहार के मिलती है तरक्की सबको जखहार के मिलती है तरक्की सबको बस सब्र का दामन तु हमेशा थामे रखना यह कविताओं की मेरी पंक्तियां है और मैं उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि अगर यह आपके जीवन में कुछ मोटिवेशन ला सकती है यह आपको किसी बी प्रकार से अगर आप किसी खटनाई में या आप अपने आपको बहुट लेट डाउन फील कर रहे है या आप ने को कहीं भी कम आग रहे हैं तो आप इनसे मोटिवेट होकर आप इस से हौसला लेकर जीवन में बहुत आगे तरक्की कर सकते हैं क्योंकि समय क कुछ पता नहीं है, समय आपके लिए कभी भी बदल सकता है, हो सकता है, आपके जीवन में आज मुझ्किल हो, लेकिन कल नहीं होंगी, बस आपको क्या करना है, अपने सब्रकी, जो आपके अंदर का जो इक पेशन्स जिसे हम कहते हैं, धैर है कहते हैं, उसको बनाय रखना है, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब जो है जीवन में आगे बढ़ने के लिए ततपर रहेंगे और यही मेरी शुपकामनाय है आपको नमस्कार साथियों, नमस्ते तैंक यू